Hello students, I am Naveen. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ class tenth chapter arithmetic progression से रिलेटेड इंपॉर्टेंट सम, जो कि सीबीएसई ने 2014 में पूछा था। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सम में हमें दिया है the first three terms of an AP respectively are three y minus one, three y plus five and five y plus one, then find the value of y. तो यहाँ पर हमें थ्री टर्म्स दी हुई हैं एक A.P. की, और हमें यहाँ y की वैल्यू को निकालना है। तो सबसे पहले जो ये तीनों टर्म्स दी हुई हैं मैं उसे लिख लेता हूँ। मैं यहाँ लिख लेता हूँ first three terms of an A.P. are three y minus one comma three y plus five comma five y plus one. अब देखिए ये मैं मान लेता हूँ कि ये मेरी जो फर्स्ट टर्म है ये ए वन है, ये ए टू है और ये ए थ्री है। और साथ ही जो कॉमन डिफरेंस है उसको मैं यहाँ डी मान रहा हूँ। तो मैं लिख लेता हूँ कि let common difference equal to d. अब देखिए अगर हमें कॉमन डिफरेंस निकालना होता है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, अगर जैसे मुझे सपोज कीजिए निकालना है तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि डी जो है इक्वल होगा A two minus A one. मतलब अगर मैं ए टू टर्म्स में से ए वन टर्म को माइनस कर दूँ तो कॉमन डिफरेंस आएगा। उसी तरह से अगर मैं ए थ्री में से ए टू टर्म को माइनस कर दूँ तो भी कॉमन डिफरेंस आएगा, यानी कि डी आएगा। तो चाहे मैं इससे निकालूं चाहे मैं इससे डी निकालूं, दोनों डी जो है आपस में क्या होंगे, आपस में सेम होंगे ये। तो जैसा कि आपको पता ही है कि कॉमन डिफरेंस तो ऑलवेज सेम ही होते हैं, इसी का मैं यूज़ कर लेता हूँ यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले मैं ए टू में से ए वन को लेस करता हूँ, तो यहाँ पर ए टू है मेरा 3y+5, इसमें से मैं माइनस करूँगा 3y-1 को। उसी तरह से यहाँ ए थ्री में से ए टू माइनस करूँगा तो ए थ्री है मेरा 5y+1, इसमें से मैं लेस करूँगा ए टू जो कि है 3y+5। अब देखिए यहाँ पर ब्रैकेट के बाहर माइनस है तो साइन चेंज होंगे, क्योंकि ये माइनस का मतलब माइनस वन है, माइनस वन को दोनों से मल्टीप्लाई कराएंगे तो साइन चेंज हो जाएंगे इसके। इसी तरह से यहाँ भी साइन चेंज होंगे, तो इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए हम इसको लिखेंगे 3y+5 minus 3y plus one, इसी तरह से 5y+1 minus 3y minus five. अब हम यहाँ सॉल्व कर लेते हैं, 3y और 3y ये आपस में कट जाएगा, एक प्लस का है दूसरा माइनस का, इसलिए ये कट गए। बाकी प्लस फाइव और प्लस वन ये हो गया सिक्स, और यहाँ पर फाइव वाई में से थ्री वाई गए तो बचा टू वाई, और माइनस फाइव और प्लस वन का रिजल्ट हो गया माइनस फोर। अब ये माइनस फोर लेफ्ट में शिफ्ट होगा तो ये प्लस का हो जाएगा, यहाँ पर है टू वाई, तो सिक्स प्लस फोर हो गया ten, ten equal to two y, तो वाई की वैल्यू इस तरह से हमारे पास आ जाती है फाइव, तो टू फाइव ज़ा टेन। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम्स class 10 के लिए पहले से अपलोड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।